नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर 61 लोकपाल और लोकायुक्ता, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज चल रही है। यहाँ पे लोकपाल लोकायुक्ता के बारे में बात करेंगे। तो शुरुआत करेंगे लोकपाल के बारे में, लोकपाल के स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ग्लोबल सिनेरियो देखेंगे, दुनिया भर में लोकपाल के जैसे कैसे कैसे ऑर्गेनाइजेशंस कहाँ कहाँ पे बने हुए हैं। इंडिया में पोजीशन देखेंगे लोकपाल की। दो चीजों को बहुत डिटेल में यहाँ पे कवर करने की कोशिश करेंगे। और कहानी सा है दोस्तों, तो बस आराम से सुनते रहिए, दिमाग मत लगाइए। हाँ, लक्ष्मीकांत अपने पास रखिएगा, वो काफी मदद करेगी। अगर आप मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट्स की बात करते हो, तो जो मॉडर्न डेमो टोटलिटेरियन स्टेट की बात नहीं कर रहा हूँ, डिक्टेटरशिप की बात नहीं कर रहा हूँ, तो चाइना नॉर्थ कोरिया जैसी कंट्रीज की बात नहीं हो रही है, डेमोक्रेटिक सोसाइटीज की बात हो रही है, जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज हो गई, इंडिया हो गई। तो डेमोक्रेटिक कंट्रीज में क्या होता है, वेलफेयर ओरिएंटेशन है भाई, लोगों के भलाई के लिए कुछ करने वाली बात है। और जब वेलफेयर ओरिएंटेशन की बात होती है तो आप हर चीज कैपिटलिस्ट क्लास या इंडस्ट्रियलिस्ट क्लास के हाथ में नहीं छोड़ सकते। सरकार को एक मेजर रोल प्ले करना पड़ेगा, चाहे वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो चाहे सोशल डेवलपमेंट हो। तो उसके चलते जब सरकार का रोल बढ़ेगा तो सरकार कैसे पहुंचेगी लोगों तक? सरकार को लोगों तक पहुंचने के लिए अपने अंदर सर्वेंट्स हायर करने पड़ेंगे, जिसको बोला जाता है ब्यूरोक्रेसी। ठीक है भाई, तो ब्यूरोक्रेसी बहुत ज्यादा हमारे देश में बढ़ गई है। The amount of civil servant बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए। जब एक देश इवॉल्व होता है तो ऑटोमेटिकली बहुत अलग अलग डाइवर्स डोमेन्स में वो एक्सपेंड करता है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेसेस भी बढ़ते हैं। इसके चलते जो ब्यूरोक्रेसी है, जो सिविल सर्वेंट है, जो कि अलग अलग लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं, उनकी ताकत भी बढ़ती है। उनका सेट ऑफ एरिया बढ़ता है काम करने का, फंक्शनल एरिया बढ़ता है, तो ताकत भी बढ़ती है। ताकत भी बढ़ती है तो बहुत जगहों पे उनके पास डिस्क्रिशन आता है। और जब सिविल सर्वेंट्स के पास डिस्क्रिशन आता है, कभी-कभी वो अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं, लोगों को हैरेस करते हैं, माल प्रैक्टिसेस में अपने आप को इन्वॉल्व करते हैं और मेनली करप्शन करते हैं इलीगल गेन्स के लिए। तो ठीक है, समझ गया बात को। तो जब इस तरीके की कोई चीज करेगा सिविल सर्वेंट तो ऑटोमेटिकली किसी ना किसी को परेशानी होगी, मोस्ट प्रॉब्ली वो परेशानी देश के एक नागरिक की होगी। और जब देश के एक नागरिक को परेशानी होगी तो कहीं ना कहीं एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जहां पे वो देश का नागरिक जाके अपनी बात को बता सके। और फिर आती है एंट्री किसकी, लोकपाल की और लोकायुक्ता की। इस पे थोड़ी देर में आते हैं। इंडिया में ऐसे बहुत से ऑर्गेनाइजेशंस हैं जहां पे अगर एक पर्सन को परेशानी हो रही है तो वो अपनी प्रॉब्लम को जाके बता सकता है। डेमोक्रेसी को सक्सेसफुल होना है, एक ऐसा सिस्टम जहां पे डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी मतलब सब लोग बराबर हैं, सबके इक्वल पॉलिटिकल राइट्स हैं, सोशल राइट्स हैं, इकोनॉमिक राइट्स ऑब्वियसली बराबर नहीं होते, जो कि ज्यादातर जो सोसाइटीज हैं वो प्राइवेट ओनरशिप और कैपिटलिज्म के सिद्धांत पे चलती हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट को मीट करना है, सिटीजन्स के ग्रीवेंसेस को पूरी तरीके से एड्रेस करना है, तो डेमोक्रेसी सक्सेसफुल होगी। और डेमोक्रेसी सक्सेसफुल होने के लिए सरकार का प्रोएक्टिव इन्वॉल्वमेंट जरूरी है। अब दुनिया भर की सरकारों में अलग-अलग प्रकार के इंस्टीट्यूशंस इसके लिए डेवलप किए गए। तीन प्रकार के इंस्टीट्यूशन दुनिया भर में डेवलप किए गए। एक है Ombudsman सिस्टम, दूसरा सिस्टम है एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट सिस्टम, और तीसरा सिस्टम है आपका Procurator system. ये तीनों प्रकार के सिस्टम आपके लक्ष्मीकांत में रखे हैं। मैं आपको लक्ष्मीकांत के हिसाब से चीजें बता रहा हूं। Ombudsman सिस्टम, सबसे पुराना जो इंस्टीट्यूशन है, आपके लिए सबसे पुराना जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है इस पूरी दुनिया का, सिटीजन्स की बात को सुनने के लिए, सिटीजन्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो वो है Ombudsman सिस्टम। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर दीजिए, ये बोलना जरूरी होता है। आप में से बहुत सारे लोग लाइक करना भूल जाते होंगे, कमेंट करना भूल जाते होंगे, तो प्लीज आगे बढ़ने से लाइक पहले लाइक और कमेंट करिए, उससे वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ता है। साथ साथ ऑलमोस्ट मैं आपके लिए सारी चीज़ फ्री में अवेलेबल करा रहा हूँ, तो आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं, इससे आपको कुछ एक्स्ट्रा वीडियोस मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डॉट से जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। वापस आते हैं Ombudsman सिस्टम पे। तो सबसे पुराना डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है Ombudsman सिस्टम, और ये शुरू हुआ था स्कैंडिनेवियन कंट्री। स्कैंडिनेवियन कंट्री कौन सी? स्वीडन में। तो भाई स्कैंडिनेवियन इंस्टीट्यूशन है Ombudsman, चूंकि स्कैंडिनेविया के इलाके में शुरू हुआ था, ठीक है भाई। और Donald C Rowett, Donald C Rowett करके एक इंटरनेशनल अथॉरिटी है Ombudsman पे। ये क्या बुलाते हैं इसको, किसको? Ombudsman के इंस्टीट्यूशन को uniquely appropriate institution for dealing with the average citizen. यानी कि अगर एक सिटीजन के खिलाफ अगर कोई अनफेयर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन हुआ है तो उस सिटीजन के पास कोई तो ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए, कोई तो ऐसी जगह होना चाहिए जहां पे जाके वो कंप्लेन करके अपने आप को बचा सके। तो उसके लिए काम आता है ये Ombudsman सिस्टम। Ombudsman सिस्टम पहली बार स्वीडन में क्रिएट हुआ और ये स्वीडन में क्रिएट हुआ सन 1809 में। बहुत पुराना सिस्टम है, 1809, सोचिए कितना पुराना सिस्टम है। ओके, तो ऑम्बुड, O M B U D, ये एक स्वीडिश टर्म है। और ऑम्बुड का मतलब क्या होता है? ऑम्बुड का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो कि किसी दूसरे पर्सन का रिप्रेजेंटेटिव है, स्पोक्समैन है, मतलब कि वो किसी दूसरे पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहा है। मॉडर्न भाषा में इसको वकील भी बोलते हैं, एडवोकेट भी बोलते हैं, ठीक है ना भाई। तो Ombudsman बेसिकली एक प्रकार की मांडवली कराता है। डोनाल्ड सी रावर्ट ने बोला कि Ombudsman एक ऐसा ऑफिसर है जिसको लेजिस्लेचर अपॉइंट करता है एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के ऊपर चेक रखने के लिए। अब आपको यहां पे बेसिक्स पता होने चाहिए पॉलिटी के। मैंने आपको बताया कि डेमोक्रेसी होती है ना, डेमोक्रेसी में गवर्नमेंट के तीन अलग अलग पार्ट्स होते हैं। मान लीजिए गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के तीन पार्ट्स हैं, एक पार्ट है जुडिशरी, दूसरा पार्ट है एग्जीक्यूटिव और तीसरा पार्ट है लेजिस्लेचर। नहीं तो मेरी जो भी पॉलिटी की वीडियोस देख रहे होंगे उनको नहीं तो मैंने अब तक कम से कम 10-15 बार अपनी वीडियो में बताया होगा कि गवर्नमेंट तीन भागों से मिलकर बनती है, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर। और इंडिया की डेमोक्रेसी में judiciary is equal to legislature is equal to executive. Technically यही होना चाहिए। लेजिस सेंट्रल लेवल बताता हूं, सेंट्रल लेवल पे लेजिस्लेचर कौन है? तो भाई आपका लोकसभा, राज्यसभा। एग्जीक्यूटिव कौन है? तो council of ministers headed by prime minister. Judiciary कौन है? तो आप सुप्रीम कोर्ट समझ लीजिए। तो ये तीन लेवल्स हैं।
Ombudsman वाली जो अथॉरिटी है उसको कौन अपॉइंट करेगा? लेजिस्लेचर अपॉइंट करेगा। और ये जो Ombudsman वाली अथॉरिटी है वो एग्जीक्यूटिव की पावर के ऊपर चेक रखेगा, जुडिशरी के पावर के ऊपर भी चेक रखेगा। और जब ये Ombudsman का इंस्टीट्यूशन काम करेगा ना, वो लेजिस्लेचर से इंडिपेंडेंट होगा, तो अपने काम के समय पे Ombudsman के ऊपर अनवांटेड कंट्रोल नहीं होगा लेजिस्लेचर का। तो ये एक बेसिक आप कह सकते हो कि कंसेप्ट था Ombudsman का। Ombudsman एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सेसेस और जुडिशियल एक्सेसेस को रोकता था। अगर कुछ गलत हुआ है किसी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन या जुडिशियल एक्शन के थ्रू तो उसको रोकेगा। तो स्वीडिश Ombudsman क्या क्या करता था? तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्क्रिप्शन को रोकता था। अगर कोई ऑफिशियल जो कि एक इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट पोस्ट पे बैठा है और वो अगर किसी सिटीजन को परेशान कर रहा है तो उसके अगेंस्ट ग्रीवेंस को सॉल्व करेगा स्वीडिश Ombudsman. फिर भाई एडमिनिस्ट्रेशन के समय पे कहीं पे इनएफिशिएंसी हुई है, टारगेट्स कंप्लीट नहीं हुए, या फिर तीसरे नंबर पे एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन हुआ है, घूसखोरी की डिमांड हुई है, या फिर नेपोटिज्म हुआ है। नेपोटिज्म मतलब कि अपने भाई बंधु भाई बंधुवाद, कि भाई हम मेरिट के बेसिस पे सिलेक्शन नहीं करेंगे, ये हमारे पहचान का है तो हम इसको सपोर्ट करेंगे, इसको बोला जाता है नेपोटिज्म। नेपोटिज्म के चलते एम्प्लॉयमेंट में जो भी लिमिटेड एम्प्लॉयमेंट अवेलेबल है वहां पे मेरिट आगे नहीं आ पाती है, जिनकी जान पहचान होती केवल वही आगे आ पाते हैं। और एक होती है डिस्कर्टसी। डिस्कर्टसी मतलब कि ऑफिशियल क्लास या जो टॉप क्लास है, अगर वो किसी भी प्रकार से नीचे के लेवल के प्रति संभावनाशील नहीं है, नीचे के लोगों की बात को प्रॉपर तरीके से नहीं समझ रहा है, उनके ऊपर अपना जोर चला रहा है, तो इसके अगेंस्ट भी स्वीडिश Ombudsman काम कर सकता है। जो स्वीडिश Ombudsman होता था उसको स्वीडिश पार्लियामेंट चार साल के लिए अपॉइंट करती थी, और उसको तभी हटाया जा सकता था जब पार्लियामेंट को लगे कि हाँ भाई इस पर्सन के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है। तो मतलब स्वीडिश Ombudsman को हटाना भी अपने आप में मुश्किल काम था। स्वीडिश पार्लियामेंट को ये Ombudsman हर साल एक रिपोर्ट पेश करता था, समझ गए भाई। इसको पार्लियामेंट्री Ombudsman नहीं बोलते थे, क्योंकि इसको पार्लियामेंट ने अपॉइंट किया, ये पार्लियामेंट को रिपोर्ट करता था, पार्लियामेंट के सामने रिपोर्ट सबमिट करता था, लेकिन पार्लियामेंट से इंडिपेंडेंट था। ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट इस स्वीडिश Ombudsman से कुछ भी करवा सकता था, नहीं, Ombudsman स्वीडिश Ombudsman अपने हिसाब से ही काम करता था। ना वो पार्लियामेंट के इंस्ट्रक्शंस लेता था, ना एग्जीक्यूटिव के इंस्ट्रक्शंस लेता था, ना जुडिशरी के इंस्ट्रक्शंस लेता था। बट Ombudsman एक लिमिट से ज्यादा आप उसको ताकतवर भी बना सकते हैं। Ombudsman का काम है मांडवली करना। अगर किसी सिटीजन ने कोई कंप्लेन की है एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट में, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स के अगेंस्ट में, या फिर जुडिशरी के अगेंस्ट में, तो वहां पे एक ऐसी अथॉरिटी होनी चाहिए जो कि उस कंप्लेन को सॉल्व करो, वो था Ombudsman. अगर Ombudsman अपना काम सही तरीके से नहीं कर सकता तो उसको भी हटाया जा सकता है। तो बेसिकली स्वीडन में Ombudsman एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी थी जो ये देखता था कि लॉज और रेगुलेशंस को सही तरीके से लागू किया जा रहा है पब्लिक ऑफिशियल्स के द्वारा या नहीं किया जा रहा है, पब्लिक ऑफिशियल्स क्या अपनी ड्यूटी को सही तरीके से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और ये हर प्रकार के पब्लिक ऑफिशियल्स के ऊपर नजर रखता था, चाहे वो सिविल पब्लिक ऑफिशियल्स हो, चाहे जुडिशियल पब्लिक ऑफिसर हो, और चाहे मिलिट्री पब्लिक ऑफिशियल्स हो। मिलिट्री पब्लिक ऑफिशियल्स के ऊपर तक Ombudsman नजर रखता था। अब ये बहुत ज्यादा ताकत हो गई।
ठीक है ना भाई। तो लीगली काम करें, लॉ के अकॉर्डिंग काम करें, गवर्नमेंट सर्वेंट्स, पब्लिक ऑफिशियल्स, ये काम था किसका देखने का? स्वीडिश Ombudsman का। ठीक है भाई। लेकिन एक बात और बता दूं, स्वीडिश Ombudsman के पास ये ताकत नहीं थी कि एग्जीक्यूटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज या जुडिशियल अथॉरिटीज या लेजिस्लेचर ने अगर कोई नियम कानून इंप्लीमेंट किया, उस नियम कानून को रोकने की, रिवर्स करने की ताकत नहीं थी। समझ गए बात को? डायरेक्ट कंट्रोल नहीं था स्वीडिश Ombudsman का एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। एडमिनिस्ट्रेटिव ताकत तो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के पास ही थी, जुडिशियल ताकत जुडिशियल अथॉरिटी के पास थी। लॉ को इंटरप्रेट करना जुडिशियल का काम था, लेजिस्लेचर का काम था पॉलिसी बनाना। तो कोई पॉलिसी बनाई या फिर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर इंप्लीमेंट किया किसी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी में, उसको रोकने की ताकत नहीं थी स्वीडिश Ombudsman के पास। तो वहां पे Ombudsman की लिमिटेशंस थी, समझिए आप बात को, ठीक है ना। Ombudsman बस ये देखेगा कि पब्लिक ऑफिशियल सही तरीके से अपना काम कर रहे हो, काम क्या होगा ये नहीं डिसाइड करेगा स्वीडिश Ombudsman. स्वीडिश Ombudsman देखेगा कि जो भी नियम कानून रेगुलेशंस बने हुए हैं वो सही तरीके से लागू हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, और नियम कानून रेगुलेशंस बनाना या तो एग्जीक्यूटिव का काम है या फिर लेजिस्लेचर का काम है, Ombudsman का काम नहीं है। ठीक है भाई। फिर स्वीडन में ये Ombudsman काम कैसे करता था? अगर इसके पास कोई कंप्लेन आएगी किसी सिटीजन की कि भाई उस सिटीजन के अगेंस्ट कुछ गलत काम हुआ है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन के खिलाफ या फिर जुडिशियल एक्शन के खिलाफ, या लेजिस्लेचर ने कोई लॉ बनाया गलत तरीके से बनाया, तो ऐसी कोई कंप्लेन आती है अगर Ombudsman के पास, तो Ombudsman उसमें अपनी इंक्वायरी कर सकता है। इंक्वायरी दो प्रकार से कर सकता है Ombudsman, या तो उसके पास कंप्लेन आ जाए या फिर वो सुओ मोटो देख ले। तो अगर उसको लगता है कि कहीं किसी पब्लिक ऑफिशियल ने सही तरीके से काम नहीं किया है, करप्ट प्रैक्टिसेस की है, अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया है, तो ऐसे केसेस में ऑटोमेटिकली इंक्वायरी को इनिशिएट कर सकता है स्वीडिश Ombudsman. तो अच्छी खासी पावर है, समझ गए भाई। और अगर किसी ऑफिशियल ने सही तरीके से अपना काम नहीं किया है, चाहे वो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हो चाहे वो जुडिशियल ऑफिसर हो, कोई जज ही क्यों ना हो, तो उसको अगेंस्ट भी सजा को इनिशिएट, मतलब इन्वेस्टिगेशन को इनिशिएट करने की ताकत है Ombudsman के पास, प्रोसिक्यूट करने की ताकत है। ठीक है भाई। प्रोसिक्यूट करने का मतलब होता है उसके खिलाफ एक केस चलाना, उसको दोषी ठहराना। सजा को इंप्लीमेंट करना Ombudsman की ताकत नहीं थी स्वीडन में। समझिए यहां पे बात को। अगर किसी ऑफिशियल ने अपना काम सही तरीके से नहीं किया तो इस चीज को आइडेंटिफाई करना कि हाँ भाई उसने अपना काम सही तरीके से नहीं किया, तो ठीक है भाई, उसका खिलाफ आपने केस चलाया, इन्वेस्टिगेशन चलाया, प्रोसिक्यूट किया और सजा रिकमेंड करने की कोशिश की, लेकिन सजा को इंप्लीमेंट करना this is not the prerogative of ombudsman. ठीक है भाई। फिर भाई किसी एक पब्लिक ऑफिशियल ने कुछ गलत किया है तो उसके खिलाफ Ombudsman क्या कर सकता था? जो भी Ombudsman ने इंक्वायरी की है उस इंक्वायरी की पूरी रिपोर्ट जिस ऑफिशियल के अगेंस्ट इंक्वायरी की है उसकी हायर अथॉरिटीज को देगा और फिर वो हायर अथॉरिटी से बोलेगा कि आप इसके खिलाफ एक्शन लो, और डेमोक्रेसीज में हायर अथॉरिटीज को एक्शन लेना पड़ेगा क्योंकि लोगों की नजर रहती है। ठीक है भाई।
तो स्वीडिश इंस्टीट्यूशन ऑफ Ombudsman की काफी अच्छी बातें थी। एग्जीक्यूटिव से ये इंडिपेंडेंट था, जब भी कोई कंप्लेन आती थी उसमें इम्पार्शियल और ऑब्जेक्टिव इन्वेस्टिगेशन करना, किसी भी प्रकार का बायस ना होना। लेजिस्लेचर में पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं और वहां पे पॉलिटिकल एजेंडा चलता है, बट Ombudsman से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई वहां पे कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं होगा। सी मोटर ताकत है इन्वेस्टिगेशन चालू करने की, यानी किसी भी कंप्लेन को आए बिना वो ऑटोमेटिकली इन्वेस्टिगेशन को चालू कर सकता है। एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो भी फाइल्स हैं, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, उसका एक्सेस रहता है Ombudsman के पास। फिर भाई जो स्वीडिश Ombudsman था, इसके पास एक राइट था कि ये जो कुछ भी इंक्वायरी वगैरह करेगा, जो कुछ भी इसकी रिपोर्ट होगी, वो रिपोर्ट ये अपनी पार्लियामेंट को सबमिट करेगा। ऐसा नहीं है कि एग्जीक्यूटिव अगर इसके ऊपर प्रेशराइज करे कि आप रिपोर्ट पार्लियामेंट को सबमिट नहीं कर सकते, इस तरीके का कुछ भी एग्जीक्यूटिव नहीं कर सकता। यहां पे इस Ombudsman को कुछ इस प्रकार से देखा जा रहा है कि इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, इसकी जो रिपोर्टिंग है ना, वो किसकी तरफ है? वो है लेजिस्लेचर की तरफ। तो लेजिस्लेचर के प्रति इस स्वीडिश Ombudsman की एडमिनिस्ट्रेटिव अकाउंटेबिलिटी है, यानी ये जो आपका Ombudsman है स्वीडन का, ये किसको आंसरेबल है? तो लेजिस्लेचर को आंसरेबल है और एग्जीक्यूटिव किसी भी प्रकार से इंटरफेरेंस नहीं कर सकता। जो भी काम करेगा स्वीडिश Ombudsman, इसकी वाइड पब्लिसिटी होगी, मीडिया में इसकी रिपोर्टिंग होगी, प्रेस में इसकी रिपोर्टिंग होगी, तो लोगों को भी पता चलता रहेगा। और चूंकि Ombudsman एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट और जुडिशरी के अगेंस्ट कंप्लेंट सुनता है, तो कहीं ना कहीं लोगों के दिमाग में ये बात पहुंचेगी कि भाई ये एग्जीक्यूटिव, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स, ये जुडिशरी किस प्रकार से काम कर रही है। और सिंपल बात है, सिंपल तरीके से, इनफॉर्मल तरीके से, सस्ते तरीके से, तेजी में ये Ombudsman कंप्लेंट को सुनेगा। तो ये था भाई स्वीडन का Ombudsman सिस्टम। अभी स्वीडन के Ombudsman सिस्टम के बारे में बात यहां इसलिए की गई दोस्तों क्योंकि एक आइडियल प्रकार का Ombudsman सिस्टम है। इस पर, अब वैसे तो स्वीडिश के Ombudsman सिस्टम में भी कुछ कमियां हैं, बट आप कह सकते हो कि this is basically an, an ideal Ombudsman system. तो भाई स्वीडन से जो इंस्टीट्यूशन था Ombudsman का, ये दूसरी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में फैला। फिनलैंड पहुंचा 1919 में, डेनमार्क पहुंचा 1955 में, नॉर्वे पहुंचा 1962 में। फिनलैंड 1919, डेनमार्क 1955, नॉर्वे 1962। इसीलिए बोला जाता है कि this institution of Ombudsman is a Scandinavian institution, जो कि सबसे पहले ये स्कैंडिनेवियन कंट्री में फैला। ये आपकी फिनलैंड, डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, ये सब स्कैंडिनेवियन कंट्री है। दुनिया में पहली ऐसी कंट्री कौन सी थी जो कि कॉमनवेल्थ के सिस्टम के अंदर थी और जिसने Ombudsman सिस्टम को अडॉप्ट किया? वो थी आपकी न्यूजीलैंड। ठीक है भाई, तो जो Ombudsman था आपका न्यूजीलैंड में, इसको क्या बोला जाता था? इसको बोला जाता था पार्लियामेंट्री कमिश्नर फॉर इन्वेस्टिगेशन। 1962 में इसको अपॉइंट किया गया।
यूनाइटेड किंगडम ने भी एक Ombudsman लाइक इंस्टीट्यूशंस को अडॉप्ट किया जिसको बोला गया parliamentary commission commissioner for administration. Parliamentary commissioner for administration is the ombudsman of UK. इसको अपॉइंट किया गया 1967 में। आज 40 से ज्यादा कंट्रीज Ombudsman की जैसे इंस्टीट्यूशंस को अडॉप्ट कर चुकी है, उनके नाम अलग अलग है। इंडिया में जो Ombudsman का इंस्टीट्यूशन है इसको लोकपाल बोला जाता है सेंट्रल लेवल पे, लोकायुक्ता बोला जाता है स्टेट लेवल पे। तो ये जो मैंने आपको Ombudsman समझाया ना स्वीडन का, कुछ कुछ इससे आप रिलेट कर सकते हो हमारे लोकपाल और लोकायुक्ता को। हालांकि स्वीडन में जो टेक्निकलिटीज और इंडिया में जो टेक्निकलिटीज हैं कि भाई इस इंस्टीट्यूशंस के पास कितने बड़े ऑफिसर्स को ट्राई करने की ताकत है, ये सब टेक्निकलिटीज डिफरेंट है, ये हम आगे देखेंगे। ठीक है भाई। तो यहां पे डोनाल्ड सी रॉबर्ट का क्या बोलना है कि ये जो Ombudsman का इंस्टीट्यूशन है, this is basically the bulwark of democratic government against tyranny of officialdom. Bulwark of democratic government against officialdom की टिरनी का मतलब क्या होगा कि ऑफिशियलडम, ये जो ऑफिशियल कास्ट है, पब्लिक ऑफिशियल्स है, सिविल सर्वेंट्स है, ये अपनी मनमर्जी से कुछ नहीं चला सकते। इनकी मनमर्जी को रोकने के लिए Ombudsman का सिस्टम लेके आया गया है। ठीक है, इसको जेराल्ड ई साइडन ने क्या बोला है, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड पब्लिक कॉन्शियस, यानी कि भाई पब्लिक जो लोग हैं उनके कॉन्शियस, उनकी प्रॉब्लम को अगर ऑफिशियल्स नहीं समझेंगे तो समझाने के लिए एक इंस्टीट्यूशन एग्जिस्ट करता है, इसलिए इसको बोला जाता है इंस्टीट्यूशनलाइज्ड पब्लिक कॉन्शियस। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। मैंने आपको बताया था कि तीन प्रकार के सिस्टम है। एक तो मैंने आपको Ombudsman सिस्टम बताया, एक मैंने आपको बताया एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट्स का सिस्टम, और एक मैंने आपको बताया Procurator system. एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट्स का सिस्टम क्या था, ये भी बेसिकली थोड़ा थोड़ा Ombudsman के सिस्टम की तरह ही है। फ्रांस में सिटीजन्स के ग्रीवेंसेस को सुनने के लिए अगेंस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज एक सिस्टम सेटअप किया गया जिसको बोला गया French system of administrative courts. French system of administrative courts France में सक्सेसफुल हुआ, उसके बाद दूसरे यूरोपियन और अफ्रीकन कंट्रीज में फैला जैसे कि ग्रीस, बेल्जियम, टर्की। तो एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट सिस्टम ये फ्रांस से शुरू हुआ, बेल्जियम, ग्रीस और टर्की में फैल गया। कुछ कुछ हद तक Ombudsman सिस्टम की तरह टेक्निकलिटीज में थोड़ा डिफरेंट है। और एक प्रकार का सिस्टम है Procurator system. Procurator system जो फैला है वो सोशलिस्ट कंट्रीज में फैला है। वो कंट्रीज जो पहले यूएसएसआर के अंदर आती थी, अभी के लिए रशिया में ये Procurator system एग्जिस्ट करता है, चाइना में एग्जिस्ट करता है, पोलैंड में, हंगरी में, चेकोस्लोवाकिया में, रोमानिया में, यहां पे Procurator system एग्जिस्ट करता है। ठीक है भाई, Procurator system के अंदर प्रोक्यूरेटर जनरल को अपॉइंट किया जाता है। अभी के लिए रशिया में प्रोक्यूरेटर जनरल काम कर रहा है। रशिया में जब प्रोक्यूरेटर जनरल को अपॉइंट किया जाता है सात साल के लिए किया जाता है। तो ये procurator system, administrative court system, ombudsman system, ये सब एक ही तरीके के सिस्टम है। कहीं ना कहीं इनके काम करने का जो बेसिक आइडियोलॉजी, टेक्निकलिटी, इसमें आप फर्क बता सकते हो, ज्यादा फर्क नहीं है।
ठीक है भाई, तो ये हमने देखा। यहाँ पे इंडिया में बात की जाए, इंडिया में करप्शन को रोकने के लिए क्या क्या इंस्टीट्यूशनलाइज्ड और लीगल अरेंजमेंट्स है, बहुत से हैं भाई। आप लक्ष्मीकांत में देख लीजिए, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताता हूँ। सबसे पहले पब्लिक सर्वेंट्स इंक्वायरी एक्ट 1850, ये आपने सुना नहीं होगा। इंडियन पीनल कोड 1860 1860 में बहुत कुछ लिखा हुआ है भाई करप्शन को रोकने के लिए। स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट 1941 में बहुत कुछ लिखा हुआ है। दिल्ली पुलिस एस्टैब्लिशमेंट एक्ट 1946 में बहुत कुछ लिखा हुआ है। प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 में बहुत कुछ लिखा हुआ है। कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 1952, ये कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स के लिए बनाया गया था। All India services conduct rule 1968, तो कल की डेट में I S I P S बन जाओगे तो आपके ऊपर ये रूल्स लागू होंगे। Central civil services conduct rules 1964, तो किसी केंद्र सरकार की जॉब में हो, ग्रुप ए की जॉब में नहीं हो, ग्रुप बी गेस्टेड में हो, या ग्रुप बी नॉन गेस्टेड में हो, ग्रुप सी में हो, ग्रुप डी में हो, तो भाई central civil services conduct rule लगेंगे। Railway services conduct rule railways पे लगेंगे। हर मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट में अपने विजिलेंस डिपार्टमेंट होते हैं, हर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में अपने विजिलेंस डिपार्टमेंट होते हैं, वो अपने खुद के लोकल नियम कानून बनाते हैं। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन बनाया गया उन्नीस सौ तिरसठ में, 1963 में। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन बनाया गया 1964 में। स्टेट विजिलेंस कमीशन बनाया गया 1964 में। एंटी करप्शन ब्यूरोज होते हैं स्टेट्स में, फिर लोकपाल सेंटर में, लोकायुक्त स्टेट्स में, फिर नाना प्रकार के हैं भाई यहाँ पे। ठीक है भाई, तो वो लीगल फ्रेमवर्क्स जो करप्शन को चेक करते हैं और सिटीजन के ग्रीवेंसेस को चेक करते हैं। और यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशंस बताए गए ना, जो लीगल इंस्टीट्यूशन बताए गए ना, उसमें नेशनल कमीशन फॉर एससी और नेशनल कमीशन फॉर एसटी भी है। क्योंकि हम ग्रीवेंसेस को भी देख रहे हैं, लोगों की ग्रीवेंसेस। अगर लोगों को परेशानी है किसी चीज को लेकर, जरूरी नहीं है कि लोगों को सिर्फ करप्शन से परेशानी हो, लोगों को दूसरी चीजों से भी परेशानी हो सकती है। तो अगर कोई एससी कैटेगरी के पर्सन के खिलाफ किसी भी प्रकार का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है तो वो कहाँ जाएगा? तो national commission for schedule caste में जा सकता है। एक एसटी पर्सन कहाँ जाएगा अपनी परेशानी बताने? National commission for schedule tribes में जा सकता है। National commission for schedule caste और national commission for schedule tribes suo motu के बेसिस पे भी केस को उठा सकते हैं अपने पास। समझ गए ना? तो ये लीगल इंस्ट्रूमेंट्स जो कि करप्शन के अगेंस्ट और बाकी सिटीजन के ग्रीवेंसेस के अगेंस्ट आवाज उठाते हैं, बहुत से हैं। बस फर्क इस बात का पड़ता है कि वो कितने एफिशिएंट तरीके से काम कर रहे हैं। अगली वीडियो में हम लोग लोकपाल को शुरू कर देंगे। कोशिश करेंगे कि लोकपाल को, लोकपाल और लोकायुक्ता एक्ट 2013 को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में खत्म कर देंगे, उसके ड्रॉबैक्स देख लेंगे और फिर फाइनली हम लोग लोकायुक्ता करेंगे और ये पूरा का पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर किए मत जाइए। गुड।